फीजिंग करते होए एक फीशर मैन के जाले में एक लड़की अटक जाती है वो कहा से आई थी कैसे आई थी इसके वारे में किसी को भी पता नहीं था अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारी मुवी ओंडाइन जो तो 2009 के एक फैंटेसी रोमेंटिक मुवी है इसमें देखेंगे मुवी की स्टोरी बहुत ही प्यूटिफूल है और इसके एंडिंग भी अमेजिंग है तो अंदर इस वीडियो को ज़रू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अपिना किसी दरीके एक्स्प्राइशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गारेक्टर सिर्याकस को जो एक फिशर मैन था फिशिंग करता हो देख सकते है अचानक से उसके जाले में फिश के अलावा एक लड़की अटक गई वो उसे देखकर बहुत ही जादा सप्राइस्ट हो जाता है कि वो यहाँ पर आई कैसे है वो इसके पास गया और उसके नेट को उसने उपन किया वो थोड़ा सा हिल डूल रही थी वो अब भी जिन्दा है पर उसके फेपर में पानी भर गया था तो सरकस इसे निकालने में ह पता नहीं है सरकस को लोग सरकस भी बुलाय करते है तो मैं यहाँ पर उसे सरकस बुलाता हो सरकस ने उस लड़की से का कि मुझे तुम्हें होस्पिटल में लेकर जाना पड़ेगा पर इसके लिए लड़की मना करती है सरकस माननी रहा था तो डारेकली पानी में कुदने की टैर ही कर रही थी, तो सरकस उसकी बात मान लेता है, वो लड़की किसी को भी देखना नहीं जाती थी, तो सरकस ने उसे का, मैं एक जगा जानता हो, जहाँ पर तुम्हें कोई भी डिस्टब नहीं करेगा सरकस फिर उसे अपने मदर के घर पर लेकर आता है, उसकी मदर की डेट कुछ सालों पहले ही हो चुकी थी, उसे भी अकेला रहना बहुत ही पसंद था इसी वज़े से उस लड़की को भी यहाँ पर वो लेकर आया, अपना लंच उसे दे देता है, वो ज़रा लेट हो चुका और आज उसे अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर जाना था, तो यहाँ से वो निकल गया, उसकी वाइब मौरा का और उसका डिवास हो चुका है उन्हें एक बेटी है, इसका नाम में एनी एनी की कीड़नी खराब है तो उसे ट्रांस्प्लांट की जरुवत है जब तक मैस नहीं मिल जाता, तब तक उसे डायलेसिस करना पड़ेगा इसी किलिए सरकस उसे आज डॉक्टर के पास लेकर जा रहा था, वो आज लेट हो गया, तो डॉक्टर से मिल नहीं पाता फिर भी उडायलेसिस कर लेते है ये प्रोसे जब चल रही थी, तो आनी कहती है क्या आप मुझे कोई स्टोरी सुनाओ सरकस ने कहा, एक फिशर मैन था उसकी नेट में एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी लड़की फस गई ये सुनकर एनी पुछती है क्या ओ लड़की सलकी थी सलकी एक चिल्रन के नॉवल का कैरेक्टर है वो सी से अपने सील कोट में आई हुई थी अगर सलकी अपना कोट बरी कर देती है तो साथ साल तक जमीन पर है सकती है यहाँ पर उसे फिशर मैं से भी प्यार हो सकता है इस स्टोरी पर एनी स्ट्रॉंगली बिलीव करती है सरकेस की स्टोरी अनकंप्लेट थी जो एनी को अच्छी नहीं लगती है पर आज नर्स ने उसके लिए मोटराइजट फिल्चेर दी हुई थी जिसके लिए बहुत ही एक्साइड़ होगी घर आने पर उसकी एक्सवाइब मौरा उस पर गुस्सा थी को लेट हो चुका था वो कवे भी उससे सही से बात नहीं करती और अलकोलीक पी है अगली दिन सरकेस फिर से उस लड़की से मिलने के लिए आया उसे कहता है मुझे लगा था कि कल में सपना देख रहा था पर अब यह हकीकत लग रहा है सरकेस फिश पकडने के लिए जा रहा था तो इस लड़की ने पूछा कि मुझे भी लेकर चलो सरकेस कहता है कि वहाँ पर लोग होंगे पर लड़की ने कहा कि मैं उसे छुप जाऊंगे सरकेस उसे समझा रहा था कि किसी लड़की को लेकर जाना है बैड लग होता है वो गहती है कि आजकल तुम्हारा लग अच्छा है सरकेस का लग बहुत ही घटिया था तो इस वज़े से उसे लेकर जाने के लिए मान गया उसने बुचा क्या तुम्हें अब तुम्हारा नाम याद आ रहा है वो लड़की कहती है तुम्हें ओंडिन बुला सकते हो वो भी एक बुक का कैरेक्टर थी जो पानी में से आई थी ओंडिन प्रिटेंड कर रही थी कि उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा बोट पर वो एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा गाना गाती है और सरकस का लग बतल गया अचानक से उसे बहुत ही वैल्यूबल और अच्छे फीश मिलने लग गया वो खोश हो जाता है और आज उसने बहुत सारे फीश पकड़े सरकस ने उसे कहा कि तुम हमेशा मेरे साथ चल सकती हो जितना वो फीश सेल करकर कमाएगा उसका कड़ भी उसे देने वाला है ओंडिन गयती है कि मुझे लोगों से नहीं मिलना सरकस ने कहा कि तुम तो मुझे से मिलती हो ओंडिन गयती है तुम से मिलना मुझे अच्छा लगता है इसके बाद सरकस टाउन के शॉप में गया वावर वो ओंडिन के लिए कुछ कपड़े लेता है शॉप वोनर के साइस कि उसने कपड़े बाई किये उसे अंडर गार्मेंट बाई करने के लिए ज़रा शरम आ रही थी तो यह चोरी कर लेता है अपनी बैटी एनी से मिलने के बाद उसने अपनी स्टोरी कंटिन्यू की उसने कहा कि जो लेड की पानी में से आई थी वो सिंग करकर अलग-अलग फिश को अपने पास बुला सकती है अनी ने कहा कि सलकी जो होती है ये अंडर वाटर एक दुसरे से गाकरी बात करती है वो फिर ओंडिन को उसके कपड़े दे देता है उसने बुचा कि तुम कितने दिन यहाँ पर रहने वाली हो और निन बुचती है कि मैं कितने दिन रह सकती हूँ सरकस कहता है कि अगर मेरा बस चले तो मैं हमेशा तुम्ही यही रख लो और निन को भी ये बात बहुत अच्छी लगी एनी को अपनी फादर की स्टोरी ज़रा अजीब लगती है पर आज उसे कनफेशन भी करना था उसने कहा कि मैंने छोरी की है प्रीस्ट के बुचने के बाद उसे ओंडीन के बारे में बता देता है यह सब प्रीस्ट को बहुत ही अजीब लगा वो गहते है कि आगे क्या होता है यह मुझे बताते रहना एक दिन जब ओंडीन स्विमिंग कर रही थी तो एनी वहाँ पर पहुझ गई उसे लगी रहा था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड है और अब यह बात कनफर्म हो गई एनी ओंडीन से कहते हैं तुम वही लड़की हो मुझे बता है कि तुमारे पास एक कोट है अगर तुम उसे बरी कर देती हो तो साथ साल लैंड पर रह सकती हो यह वपर फिशर्मैन के साथ तुमें एक अच्छी लाइव भी मिलेगी एनी इतनी ज़ादा बात कर रही थी तो अंडीन को बात करने का कोई भी चांस ही नहीं देती है इसके बाद हम देखते है कि सरकस को अईनी ने जो स्टोरी बताई थी इसके बारे में वो खुद भी रिसर्च करने लग गया था अईनी के बाद निव विल्चेर है उसके क्लास्मेट को अच्छा नहीं लगता तो उसका बहुत मजा को ड़ात है एक क्लास्मेट विल्चेर पर बैट गई उसे पानी में डाल देती है एनी इसके गिलाव कुछ भी नहीं करती है वेसे भी उसके एस से वो बहुत ही ज़ादा मैच्च होए रहा इसके बाद हम हमारी स्टोरी में एक स्टेंजर को देखते है ये इस ताउन में ओंडीन को ढूनते वे पहुँच गया था एक दिन फिर से सरकस ओंडीन को अपने साथ शिप पर लेकर जाता है ये शिप कैसी चलानी है ये भी ओंडीन सीखने लग गई थी ये एक दूसरे के करीब आने लग गए थे ओंडीन फिर से एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा काना गाती है और आज फिर से इन्हें बहुत अच्छे फीश मिले थे जो फीश नॉर्मल नेट में पकड़ना इंबॉसिवल होता है वो भी नेट में आ गए थे अचानक से कुछ कोस्ट कार्ड सरकस की बोट पर आके ओंडीन को जल्दी से छुपा देता है वो सरकस से बुछत है नॉर्मल नेट से तुम्हें फीश पकड़ कैसे सकते हो वो नेट चेक करने के लिए और इसके नीचे ही ओंडीन थी सरकस कहता है किसी लटकी को बोट पर लाना क्या कोई क्राइम है वो गहते कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो यहाँ से चले गए पर इनका डॉन बहुत ही छोटा है छोटी छोटी बात है सब लोगों को पता चल जाती है सरकस ने ओंडीन से कहा अब सब लोगों को तुमारे बारे में पता चल जाएगा छुपका रहने में कोई भी पॉइंट नहीं है जब इस सिटी में बहुचते तो सब लोग उसे ही देख रहे थे ओंडीन कहती है कि बहुत ही अजीव है अगर आप अच्छे दीखते हो उस सब आपको घुरते तो अच्छा लगता है उसे नहीं लगता था कि वो ब्यूटिफूल है पर सरकस कहता है तुम बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफूल हो इसके बास सब के सामने ओंडीन सरकस के साथ घुमने लगके टाउन में दोनों एनी से भी मिलते हैं इन्हों ने कहा कि हम दोनों अल्डेडी मिल चुकी है सरकस ने ओंडीन के लिए लाए होए कप रेइद ने जाद आच्छे फीट नहीं थे तो अंडीन शॉपिंग करने के लिए आती है उन्होंने अच्छे अपड़े बाय कर लिया है एनी को लगता है कि ओंडीन और उसके लोग हमेशा बहुत ही अच्छे से ड्रेस करते है वो हमेशा उसे सी क्रियेचर ही समझती है एक दिन ओंडीन ने एनी से कहा कि तुम स्विम क्यों नहीं करती है इसे तुम्हें बहुत ही रिलाक्स लगेगा एनी पानी से डरती थी और ओंडीन के साथ नहीं इसके बाद ये दोनों स्विमिंग करने के लिए चले गए एनी को स्विम करकर बहुत अच्छा लगता है पर अच्छानक से ओंडीन के पेर को कुछ लगा य इसके लिए ओंडीन में मानके एक जगहा आपर इन्हों ने गार दिया यह सब बोठ पर थे तोंडीन से बुछते हैं तुम्हारा हसबंड का है तुम्हें हसबंड होगा पर तुम्हें इसके बारे में पता नहीं है एक्चॉल में जो आदमी ओंडीन को ढूंड़ रहा है य जिनके यहाँ पर एक competition थी तो सब लोग मिलकर इसे enjoy करते हैं यहाँ पर ओंडीन का husband भी आया हुआ था एनी ने ओंडीन से फिर से पूछा क्या तुम मेरी wish complete कर सकती हो ओंडीन उसे कुछ भी बोल नहीं रही थी तो एनी डिसाइड करती है कि उसे test करेगी अपने wheelchair से और डारे वुछती है तुम्हारा नाम तो Sarah Gus है तुम्हें सब लोग सरकस क्यों बुलाते है सार कस कहता है कि मैं सरकस में काम करता था और बहुत ज़्यादा पिया करता था और ने वूचा कि तुमने stop क्यों कर तिया सरकस कहता है कि एक दिन मेरी wife बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गई थी एनी घर पर बेहोशी की हलत में पड़ी हुई थी वो खुद भी बहुत जादा ड्रंग था वो अपनी बेटी का अच्छे से खैल रखना चाता है तो उसके बाद से उसने दारू पिना छोड़ दिया उसे फिर भी एनी की कस्टेडी नहीं मिली थी क्योंकि वो सिर्फ एक फिशर मैन है यह सब सुनने के बाद ओंडीन उसके पास आ गई और यह दोने इंटिमेट हो जाते है ओंडीन की लाइफ में जो भी चल रहा था इस सारी चीज़े वो प्रिस्ट को बदाता है अगर वो किसी से बात ना करे तो उसके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है ओंडीन के हजबन ने सरकस के पास आकर उसे बात करने की कोशिश की ओंडीन कहा रह रही है इसके बारे मैं जानने की कोशिश की पस सरकस उसे डारेक्ली इगनोर कर देता है एक दिन ओंडीन का हस्बन उसे ढूनते हुए डारेक्टली घर पर पहुझ गया वो बहुत ही ज़दा डर गई थी पीछे के दर्वाजे से वहाँ से भाग जाती है थोड़ी देर में सरकस जब घर पर आया तो ओंडीन को ढून नहीं पाता अलग-अलग जगा पर उसने उसे देखा तो स्टीम के पास बेटी हुई थी उसे पता देती है कि मेरा हस्बन मुझे लेने के लिए आ चुका है ओंडीन ने कहा कि मैं अगर विश कंप्लीट कर पाती तो मैं चाहती कि आनी की भीमारी चली जाए सरकस कहता है मैं भी विश करता हूँ तुम हमेशे यहाँ पर रहे जाओ आजरत फिर से मौरा और उसका हस्बन बहुत ही ज़्यादा ट्रंक हो गए थे वैसे ही वो गाड़ी में एनी के साथ घर पर आ रहे थे तब ही हम देखते है कि आनी का हस्बन भी बहुत ही फास गाड़ी चला रहा था इन दोनों का अपना गाड़ी पर कंट्रोल नहीं था तो एक्सिडन हो जाता है इस एक्सिडन में मौरा के हस्बन एलेस की तुरन डेथ हो गई थी वो और ओंडीन का हस्बन ने दोनों बहुत इंजोर थे इसके बारे में पता चलने के बाद सरकस और ओंडीन ये दोनों जल्दी से हस्पिटल में पहुँच गए डॉक्टर ने सरकस से कहा कि मौरा के हस्बन की किड्नी एनी से मैच कर रही है वो एक डोनर भी था तो एनी को एक न्यू किड्नी मिल के ये वही वीच थी जो अभी-अभी ओंडीन ने की थी हस्पिटल में ओंडीन का हस्बन भी था ये दोनों मिले हस्बन ने कहा कि मेरे साथ चलो हम यहाँ पर बिलॉंग नहीं करते है ओंडीन कहती कि पुलीस मुझे बात करना चाहते है मैं यहाँ से नहीं जा सकती है उसे खुद जाना भी नहीं था नेकसिन में मौरा के हस्बन का फ्यूनरल हुआ वो खुद ड्राइव कर रही थी तो इस वज़े से अपने आप कोई जिमेदार मानती है वो अब एनी का ख्याल नहीं रखना चाहती है तो सरकस को सारी रिस्पॉंसिबिलिटी दे देती है बस सिर्फ एक कंडिशन पर ये कंडिशन थी कि सरकस ओंडीन के साथ नहीं रहे है सरकस के लिए डिसेजन लेना बहुत ही हाट था तो मौरा ने कहा कि आज मेरे साथ ड्रिंक करो उसे ड्रिंक कियो है दो सालों के पर फिर भी उसे उसके साथ ड्रिंक करना पड़ता है आजरा तो बहुत ही जादा ड्रंक हो गया और डारेकली ओंडीन के पास आया उसे कहता है कि मैं तुम्हारे घर लेकर जा रहा हो तुम यहाँ पर मेरे साथ बिलॉंग नहीं करती जिस आइयलन के पास उसे मिली थी वहाँ पर घसीटे-घसीटे जबर्दस्ती लेकर गया वो गहता है कि तुम यहाँ पर सेफ हो ये सब करते हो सरकस का दिल बहुत ही ज़ादा तूट रहा था पर फिर भी उसे करना पड़ेगा अपनी ड्रंक हालत में सरकस ने अपनी राथ पेड़ बर विताई ये सब चीजे प्रीज देख लेता है उसे सरकस के बारे में सब कुछ पता था उसे गता है कि तुम्हारा प्रावलम क्या है तुम हमेशा गम में रहते हो गम में रहना बहुत इजी होता है पर हैपिनेस जुणना इसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है यानि कि अगर ऑंडीन के साथ उसे रहना है तो उसे फाइट करना पड़ेगा अपनी खुशी के लिए उसे लड़ना पड़ेगा इसके बाद सरकस एनी को घर पर लेकर आया सुबा एनी जब टीवी देख रही थी तो ऑंडीन जो हमेशा गाना गाती थी ये टीवी पर आया ये गाना सुनने के बाद सरकस रियलाइस करता है कि अंडीन कुछ भी एक्स्टा-ओर्डिनर नहीं है कोई भी सी क्रियेचर नहीं है वो जल्दी से भाग कर उसे लेने के लिए गया अंडीन स्विम करती है एक अलग आयलन पर चली गई थी तो वहाँ पर वो पहुच जाता है सरकस नहीं कहा कि मुझे सब कुछ सच सच बताओ तुम यहाँ पर आई कैसे है अंडीन गयती है कि मैं रोमिनिया में एक स्लेव थी है मेरी हेल्प लेकर एक गैंस्टर ड्रग को सप्लाई करता था यह वाटर के थूर जा रहे थे तब पूलिस नहीं घेर लिया वो अपने हस्बन के साथ थी पर हस्बन ने ओंडीन को पानी में कूत कर वहाँ से स्विम करने के लिए कहा वो गहती कि मेरा हस्बन बहुत ही घटी आथमी है और चौंज में स्विम करती है बहुत ही दूर तक आके वो लासतक ânच स्विम करती रही उसके बार डूब रही थी तब इस सरकस ने उसे बचा लिया था सरकुस को ओंडीन के लिए बुरा लगा और इसके बाद एक घर पर आ जाते है गर पर ओंडीन का हस्वर्ण अल्डेडी मुझूद था उसके साथ एक आद मीन सब को धमकाता है कि मुझे मेरे ड्रक्स चाहिए हमने मुवी में देखा था कि ओंडीन को पानी में कुछ मिला था जिसे उन्होंने गार दिया था ये वही बैग है ओंडीन कोपरेट करती है पर उसकी जगा पर उसे बैग मिलता है नहीं एनी ने वो बैग निकाल कर किसी और जगा पर रख दिया है यानि को लगता है कि वो बैग यानि कि सील कोड जब तक जमीन में गड़ी रहें तब तक साथ सालों के लिए ओंडीन उसके साथ रह सकती है ओंडीन के हस्बन ने उन्हें बहुत धमकाया तो आयनि उसकी लोकेशन उसे बता देती है वो गहती कि मैंने शीप के पास पानी में उसे रखा हुआ है इस सब मिलकर शीप पर गया ओंडीन को पता था कि उसका हस्बन उसे इस तरीके से जाने नहीं देगा वो मोके का फायदा उठा कर एक रसी खीच लेती है जिसके उसका हस्बन पानी में गिर गया था वो स्विम नहीं कर सकता तो इस वज़े से उसकी वही पर डेथ हो जाती है इसके बाद ओंडीन को पुलिस ने अरेश्ट कर लिया क्योंकि वो यहां की नहीं है वो से फिर से उसके कंट्री में ट्रांसपोर्ट करने वाले थे पर सरकस ने एक आइडिया लग गया यह बहुत सारी मुविज लेकर आत रहते हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम विर से मिलेंगे और एक निमुव के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया